जिन लोगों के ख्वाब बड़े होते हैं वो मुश्किल समय में भी डटकर खड़े होते हैं। नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। मैं हूं आपका दोस्त kavi_aadi_ganesh। चार पाँच रोज़ से अपने इस चैनल पर क्लास है जो नहीं हो रही है, इसकी वजह है कि आप सभी साथियों के लिए टेस्ट सीरीज़ पर काम चल रहा है और टेस्ट सीरीज़ हम बाद में अपलोड करेंगे, बाद में लॉन्च करेंगे। पहले हम ग्रेड फर्स्ट और सेकंड का जो कोर्स है वो लॉन्च करेंगे और कोर्स भी बहुत शानदार ढंग से जो तैयार किया जा रहा है, बिल्कुल नोट्स पैटर्न के ऊपर बहुत अच्छे से न्यूनतम शुल्क में आपके समक्ष जल्दी है जो प्रोवाइड करवाएंगे। आज का जो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, कई साथी मुझसे पूछ रहे हैं, वैसे जो साथी पहले से जिस तरीके से कर रहे हैं उनको वो तरीका अच्छा लग रहा है तो वो उसी तरीके से करें, लेकिन जो बिल्कुल नया है या फिर किस जो कोई साथी असमंजस की स्थिति में है कि मैं यार हिंदी साहित्य इतिहास जो कि नेट के अंदर भी आएगा, आगामी नेट जो देना चाहता है, कॉलेज लेक्चर वाली भर्ती में भी आएगा, फर्स्ट ग्रेड आगामी जो आएगा उसमें भी आएगा, कोई सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहा है उसमें भी आएगा, कोई राजस्थान के बाहर के स्टेट डीएसएसबी वगैरह उनकी कोई तैयारी कर रहा है तो उसमें भी हिंदी साहित्य इतिहास है जो आना है। सबसे प्रमुख बात यह आ जाती है साथियों कि हिंदी साहित्य का जो इतिहास है ये शुरुआत किस पुस्तक से करें हम, प्रारंभ मतलब ऐसी पुस्तक बताओ हमें कि जिसको पढ़कर है जो हमारा साहित्य इतिहास के अंदर रुचि भी जागृत हो जाए, इंटरेस्ट भी हमें बन जाए हमारा और मजबूत भी हो जाए। तो साथियों सभी गुरुजन अपने अपने अनुभव के हिसाब से अपने अपने तरीके से बताते हैं पुस्तक, लेकिन अगर मेरी राय माने, मुझसे पूछें आप और मेरी बात को स्वीकार करें और कि आपकी ही बात मानकर हम जो आगे बढ़ेंगे इस सब्जेक्ट में, कम से कम हिंदी साहित्य के इतिहास वाले सेगमेंट में, तो किस पुस्तक से है जो शुरुआत करनी चाहिए, तो मैं आपको एक ही सुझाव दूंगा। ये पुस्तक देखिए, कक्षा 11-12 के लिए राजस्थान बोर्ड के अंदर ये पुस्तक चला करती रही है, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास कक्षा 11-12 के लिए कॉमन रूप से ये किताब देखिए इस तरीके का इसका कवर है, नीचे <coughs> राजकीय विद्यालय निःशुल्क वितरण हेतु इस प्रकार से लिखा हुआ है, तो ये कवर है। ये जो पुस्तक है साथियों, अगर इस पुस्तक को शुरुआत से लेकर ए से लेकर जेड तक अच्छे से पढ़िए इसको, नोट्स तैयार कर सकते हैं, अच्छे से नोट्स इसके तैयार कीजिए और कम से कम दो तीन बार उन नोट्स को तैयार कीजिए, दो तीन बार उन नोट्स को पढ़िए। एक बार इस पुस्तक को पढ़ लीजिए, फिर नोट्स तैयार कीजिए, फिर उन नोट्स जो बना रहे हो उनको अच्छे से तैयार कीजिए, पढ़िए अच्छे से। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस पुस्तक को पढ़ने के बाद में आपको एक तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास है वो आसान लगने लगेगा। आपको लगने लगा कि मुझे हिंदी साहित्य का इतिहास याद हो गया है, मुझे आने लगा है। और अगर आप दूसरी पुस्तक की ओर नहीं जाते हैं तो भी ये इस पुस्तक के अंदर क्या है, घी दिया हुआ है, बिल्कुल घी जो क्रीम है ना वो दी हुई है इसके अंदर। परीक्षाओं में ज़्यादातर सवाल इसी पुस्तक से आते हैं। इस पुस्तक में मतलब कंटेंट इस प्रकार से डाला गया है कि जो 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 चीज़ें बार बार पूछी जाती रही है, जो जो चीज़ें प्रसिद्ध है साहित्य के अंदर, इतिहास से रिलेटेड हिंदी की, वो चीज़ें इसके अंदर समाहित है जो की गई है। तो मैक्सिमम सवाल है जो इस पुस्तक से आते हैं, पहली बात। और मानक भी है, विद्यालय में चलती रही है तो आप इसको मानक भी मान सकते हैं। कुछ एक, एक दो जगह प्रिंटिंग की थोड़ी सी त्रुटि है, बाकी कुछ नहीं है इसके अंदर। दूसरा, अब ये आप कईयों के साथियों के पास ये पुस्तक होगी नहीं कि हमारे तो स्कूल में कोई कॉन्टेक्ट नहीं है, पुस्तक हम कहाँ से लाएं। तो आप क्या करोगे, अपना जो चैनल है टेलीग्राम चैनल Kavi Aadi Ganesh Hindi नाम से, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर भी इसकी पीडीएफ मैंने डाल रखी है। फिर भी आपकी हमें तो नहीं समझ में आ रही है, आपके साथ साथ पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास जो ये किताब है इसको मैंने पूरी पढ़ा रखा है, यूट्यूब चैनल पर फ्री पढ़ा रखा है। 42 वीडियोज है इसके। प्लेलिस्ट में जाओगे, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास कक्षा 11 एवं 12 इस नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर ये कंप्लीट किताब है जो पढ़ाई हुई है। तो एक बार आप मेरे साथ साथ पढ़, पढ़ते हुए नोट्स बना लीजिए या सेल्फ पढ़कर बनाना चाहें तो वो आपकी इच्छा है, ठीक है। और इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास का शुरू कहाँ से करें, इस प्रश्न का जवाब आपका यहीं समाप्त है जो हो जाना चाहिए। और कोई साथी किसी और पुस्तक से तैयार कर लिया है या किसी कोई और पुस्तक उसको अच्छी लगती है तो फिर वो आपकी इच्छा है, आपकी मर्जी है साहब। जो प्रारंभ करना चाहता है वो यहाँ से कर सकता है। और यूँ समझिए प्रारंभ क्या एक्सट्रीम लेवल तक के सवाल यहाँ से हैं जो बनते हैं। इसको तैयार करने के बाद में आपका ऑलमोस्ट सिस्टम है जो कवर हो जाता है। फिर बाद में और आपको व्यापक दृष्टिकोण से किताबें पढ़नी है तो और बाद में सुझाव दी जाएगी। एक <coughs> माफ करें, एक बार आप इसको तैयार कर लीजिए हिंदी साहित्य इतिहास के अंदर, तो आपको गजब का आत्मविश्वास आ जाएगा कि नहीं मुझे हिंदी साहित्य का इतिहास है जो आने लग गया, मुझे चीज़ें याद होने लग गई है और मेरे सवाल है जो सही होने लग गए हैं, ठीक है। तो ये जो आपका यहाँ पर प्रश्न था, हिंदी साहित्य का इतिहास किस पुस्तक से शुरू करें, शुरुआत करें, कैसे मजबूत करें, उम्मीद करता हूँ इस पुस्तक के माध्यम से आपका हो जाएगा और आज की इस वीडियो से आपका यह सवाल, इस सवाल का उत्तर भी आपको मिल गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो फिर लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कर दें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ ले सके। पहली बार देखने वाले साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें।
और अपनी टेस्ट सीरीज़ वगैरह, कोर्स वगैरह न्यूनतम शुल्क में और फ्री टेस्ट भी वहाँ पर डालता रहता हूँ। वो कहाँ पर डाले जा रहे हैं, तो अपना एप्लीकेशन है, वैसे तो मैं बार बार बताता रहता हूँ, एप्लीकेशन है Navsrijan Classes नाम से, Navsrijan Classes. प्ले स्टोर पर जाओगे आप और Navsrijan Classes है जो सर्च करोगे तो अपनी एप्लीकेशन आ जाएगी, उसको इंस्टॉल कर लें। वहाँ पर कुछ चीज़ें डाली हुई है और मैं फ्री कंटेंट भी वहाँ पर डालता रहता हूँ। और जल्दी ही 1 तारीख से अपना 1 या 2 तारीख से कोर्स है जो लगभग पूरी योजना है लॉन्च करने की, तो जुड़े रहें, जोड़ते रहें, फिर मिलते हैं।